नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल पर। अदालत की गलती का खामियाजा अभ्यर्थी को नहीं भुगताया जा सकता। इसी संदर्भ संदर्भ में राजस्थान हाईकोर्ट ने फैमिली कोर्ट की ओर से तलाक की डिक्री जारी करने में हुई देरी के चलते महिला अभ्यर्थी को सूचना सहायक भर्ती में तलाकशुदा कोटे का लाभ नहीं मिलने पर टिप्पणी की है। अदालत ने कहा कि कोर्ट की गलती का खामियाजा अभ्यर्थी को नहीं भुगताया जा सकता। इसके साथ ही अदालत ने महिला अभ्यर्थी को तलाकशुदा कोटे में शामिल कर ज़रूरत पड़ने पर संशोधित परिणाम जारी करने को कहा है। न्यायाधीश एसपी शर्मा ने यह आदेश सुशीला रानी की याचिका पर दिए। याचिका में अधिवक्ता राम प्रताप सैनी ने अदालत को बताया कि याचिकाकर्ता ने सूचना सहायक भर्ती 2018 की तलाकशुदा कोटे में आवेदन किया था, लेकिन कर्मचारी चयन बोर्ड ने उसे यह कहते हुए कोटे का लाभ नहीं दिया कि उसकी तलाक की डिग्री आवेदन के बाद की है। याचिका में कहा गया कि भर्ती में आवेदन करने की अंतिम तिथि 27 अप्रैल 2018 थी। वहीं फैमिली कोर्ट ने 9 दिसंबर 2017 को ही तलाक का आदेश दे दिया था। वहीं फैमिली कोर्ट ने भर्ती का अंतिम परिणाम जारी होने से पूर्व तलाक की डिक्री 31 जुलाई 2019 को जारी की। ऐसे में याचिकाकर्ता को तलाकशुदा कोटे में शामिल कर नियुक्ति दी जाए, इस पर सुनवाई करते हुए अदालत ने याचिकाकर्ता को तलाकशुदा कोटे का लाभ देने के आदेश दिए हैं। नमस्कार। नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब।